हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने पासपोर्ट नंबर से अपना Emigration Status कैसे चेक करेंगे कि आपका इमिग्रेशन अभी तक हुआ है या नहीं हुआ है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि इमिग्रेशन किन लोगों के लिए ज़रूरी होता है, कौन से देश में जाने के लिए इमिग्रेशन की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया में इमिग्रेशन की ऑफिसें कहाँ कहाँ पे हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं, इसके अलावा आप पासपोर्ट, वीज़ा, टिकट, साथ में इमिग्रेशन, मेडिकल, इन सब तमाम चीज़ों की जानकारी अगर आप चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें, कमेंट करके बताएं कि आप किस टाइप के वीडियो चाहते हैं। तो दोस्तों यदि आपका पासपोर्ट ecr है यानी इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड, ठीक इस तरह से जिस तरह से ये पासपोर्ट आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपके पासपोर्ट के पिछले पन्ने पर आपके पिता के नाम के ठीक ऊपर अगर लिखा हुआ है इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड, इसका मतलब ये हुआ कि आपका पासपोर्ट ecr है, आप हाई स्कूल पास नहीं है और आपको 18 देशों में Work Visa पर जाने के लिए, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर जाने के लिए इमिग्रेशन क्लियरेंस भी लेना पड़ेगा। इंडियन इमिग्रेशन एक्ट उन्नीस सौ तिरासी के तहत जो अट्ठारह देश बताए गए उसमें सऊदी अरब, Kuwait, Oman, Bahrain, Qatar, UAE, Afghanistan, Iraq, Jordan, Lebanon, Libya, Malaysia, दक्षिणी सूडान, सूडान, यमन, इंडोनेशिया, सीरिया और थाईलैंड है। अगर यहाँ का आपको Work Visa मिलता है, आप Work Visa के सिलसिले में यहाँ जाना चाहते हैं तो आपको इमिग्रेशन क्लियरेंस भी लेना पड़ेगा। Immigration clearance protector of immigrants POE देता है। भारत में POE के तेरह जगह पे ऑफिस हैं। दिल्ली, रायबरेली उत्तर प्रदेश, जयपुर राजस्थान, चंडीगढ़, मुंबई, कोलकाता, सिकंदराबाद, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, कोचीन, पटना, बेंगलुरु और गुवाहाटी। अगर आप जाते इन 18 देशों में तो आपको इमिग्रेशन क्लियरेंस भी लेना पड़ेगा। ये बहुत ज़रूरी होता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको सऊदी अरब का वीज़ा मिला और आपका वीज़ा आपके पासपोर्ट पर स्टाम्प हो गया और आपका इमिग्रेशन क्लियरेंस के लिए आपके एजेंट ने सबमिट किया है सारे डॉक्यूमेंट्स, तो आप कैसे आप चेक करेंगे कि आपका इमिग्रेशन अभी तक हुआ है या नहीं हुआ है, वो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझा भी देता हूँ और दिखा भी देता हूँ एक कि किस तरीके से आप चेक करेंगे कि अभी तक आपका इमिग्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए दिखाता हूँ मैं आपको कि किस तरह से आप चेक करेंगे पासपोर्ट नंबर से कि अभी तक आपका इमिग्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो Emigration Status चेक करने के लिए हमें चलना होगा immigrate dot G O V dot in website पर। ये वेबसाइट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट है। इस वेबसाइट के माध्यम से हम अपना Emigration Status चेक कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। तो ये वेबसाइट दोस्तों आपके सामने इस तरह से खुलकर आ जाएगी। आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर कई सारे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर दिखाई देगा आपको e locker for emigrant, download e sticker, verify E C status, तमाम चीज़ें आपको दिखाई देंगी। लेकिन हमें चेक करना है कि हमारा इमिग्रेशन अभी तक क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि एजेंट तो बोल रहा है कि आपका इमिग्रेशन हो गया, लेकिन हमें कैसे क्लियर हो, हम कैसे पता करें कि सच में हमारा इमिग्रेशन अभी तक क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए, बहुत ही आसान है चेक करना। यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिख रहा है, ये वाला ऑप्शन वेरीफाई ईसी स्टेटस, ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है वेरीफाई ईसी स्टेटस, इसको आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ।
ये आ, क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद ये वेबसाइट आगे बढ़ेगी, ओपन हो जाएगी Emigration Status चेक करने के लिए। तो अभी ओपन होने दीजिए, वेट करते हैं दोस्तों थोड़ा। ये वेबसाइट ओपन हो रही है, थोड़ा कुछ स्लो चल रहा है। ये देखिए इस तरीके से ओपन हो गई ये वेबसाइट। यहाँ पर आपसे मांगा जा रहा है आपका पासपोर्ट नंबर, पहले वाले कॉलम में आपसे मांगा जा रहा है आप अपना पासपोर्ट नंबर यहाँ पर इंटर करिए। तो यहाँ पर आप अपना पासपोर्ट नंबर इंटर कर देना। तो यहाँ पर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। चलिए मैं पासपोर्ट नंबर यहाँ पर इंटर कर देता हूँ और देखता हूँ कि इमिग्रेशन अभी तक हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये यहाँ पर मैंने पासपोर्ट नंबर इंटर कर दिया। फिर ये जो आपको कोड दिख रहा है, ये करेक्टर कोड आपको जो दिख रहा है, ये इसको आपको इंटर कर देना। तो चलिए इसको भी मैं इंटर कर देता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर आपको ये कोड इंटर कर देना है। इसको मैं इंटर करके चेक करता हूँ कि इमीग्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये भी मैंने इंटर कर दिया। इंटर करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। चलिए इसको मैंने सबमिट कर दिया। ये प्रोसेस हो रहा है। फिर देखते हैं इमिग्रेशन क्लियर हुआ या नहीं हुआ। तो ये अभी कुछ समय ले रहा है। फिर मैं चेक करता हूँ कि वास्तव में इसका इमिग्रेशन क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए ओपन हो जा भैया। ये हो गया, ओपन हो गया। ये इमिग्रेशन क्लियर हो चुका है, आप देख सकते हैं इमिग्रेशन क्लियर हो चुका है। ये आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये इमिग्रेशन अप्रूव्ड हुआ है इसका 29 दिसंबर 2021 को। कौन से पीओई से ये हुआ है? रायबरेली उत्तर प्रदेश से। आपका नाम भी आ जाएगा, आपका नाम भी आ जाएगा, पासपोर्ट नंबर आ जाएगा, कौन से रिक्वायरमेंट एजेंट यानी कौन सा आरए है उसका भी नाम आ जाएगा। खान ग्रुप इंटरनेशनल ये ट्रेवल एजेंसी है जो रिक्वायरमेंट एजेंसी इसके थ्रू हुआ है। सऊदी में जहां आप जा रहे हैं आ, उसका नाम क्या है कंपनी का या कफिल का, वो भी आ जाएगा इस पर। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना Emigration Status चेक कर सकते हैं अगर आपका पासपोर्ट ecr है तो, और आप काम के सिलसिले में वर्क वीज़ा पर, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर 18 देशों में किसी भी देश में जा रहे हैं। बहरहाल दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी जो चीज़ें मैंने बताई हैं कि किस तरीके से आप अपने पासपोर्ट नंबर से अपना इमिग्रेशन चेक करेंगे। बहरहाल आपके जहन में कोई सवाल हो तो आप सवाल पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उन सवालों के जवाब देने के। इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो के लिए आप pardesi flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।